इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है corona वायरस को लेकर। जी हां, corona के नए अवतार ओमिक्राँन ने भारत में दस्तक दे दी है। आपको बता दें कि कर्नाटक में दो व्यक्ति इस अवतार के शिकार हो गए हैं। दोनों व्यक्ति कर्नाटक के हैं। तो वहीं इस पर राज्य के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर के सुधाकर ने बताया कि संक्रमितों में एक की उम्र छियासठ साल की है और दक्षिण अफ्रीकी नागरिक है, दूसरा छियालीस साल के डॉक्टर हैं। उनमें से एक छियासठ साल का पुरुष है जो दक्षिण अफ्रीकी नागरिक है। वो 20 नवंबर को बेंगलुरु आया था, जहां उसका corona टेस्ट पॉजिटिव पाया गया। उसे एक होटल में आइसोलेट कर दिया गया। 23 नवंबर को उसका फिर से टेस्ट किया गया जो नेगेटिव आया। इसके बाद 27 नवंबर को वो दुबई के लिए रवाना हो गया। उसके संपर्क में आए सभी लोग का टेस्ट करवाया गया, जो कि सबका टेस्ट नेगेटिव आया था। वहीं ओमिक्राँन का दूसरा मामला 46 साल के डॉक्टर में पाया गया, जो एक सरकारी अस्पताल में काम करते हैं। आपको बता दें कि इनकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री भी नहीं थी। 46 वर्षीय डॉक्टर ने बहुत अधिक थकान, कमजोरी और बुखार जैसे लक्षण दिखने के बाद इन्होंने अपना टेस्ट करवाया, जो कि पॉजिटिव आया। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी सिटी वैल्यू कम थी, जिसके बाद उनका सैंपल लैब के लिए भेजा गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी सिटी वैल्यू कम थी, जिसके बाद उनका सैंपल लैब भेजा गया। इनके संपर्क में आए 5 लोगों का भी टेस्ट पॉजिटिव आया है। हालांकि दक्षिण अफ्रीका के वैज्ञानिकों का कहना है कि इस वेरिएंट के लक्षण बहुत गंभीर नहीं हैं। आपको बता दें कि corona वायरस का नया वेरिएंट ओमिक्राँन महज 9 दिन के अंदर 30 देशों में फैल चुका है। दक्षिण अफ्रीका से शुरू हुआ यह वेरिएंट अब भारत तक पहुंच गया है। यही नहीं, आपको बता दें कि इस वेरिएंट का फैलाव डेल्टा वेरिएंट से कई गुना ज्यादा है। डेल्टा वेरिएंट की वजह से भारत में दूसरी लहर आई थी। कुल मिलाकर यह कहना गलत नहीं होगा कि धीरे-धीरे corona का नया वेरिएंट ओमिक्राँन ने दुनिया भर में पैर पसारना शुरू कर दिया है। हालांकि केंद्र सरकार ने विदेश आने जाने वाली सभी फ्लाइटों पर रोक लगा दी है और एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए आरटीपीसीआर रिपोर्ट्स दिखाना अनिवार्य कर दी है। और बात करें महाराष्ट्र सरकार की, तो वो भी एक्शन मोड में आ गई है। जी हां, ओमिक्राँन वेरिएंट के चलते nagpur शहर में मास्क ना पहनने पर विविध जगहों पर ट्रैफिक विभाग की ओर से चालानी कार्रवाई की जा रही है।